आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है, निम्नलिखित में सही विकल्प को चुनिए, ठीक है? निम्नलिखित में सही विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों हमें जो विकल्प दे रखे हैं, इन विकल्पों में सही विकल्प का चयन करना है। अब प्रश्न क्या है दोस्तों, गैस आदर्श व्यवहार से विचलन दर्शाती है क्योंकि उनके अणुओं या अणु, ठीक है? तो कोई भी गैस जो है वो आदर्श गैस के व्यवहार से क्यों विचलित होती है, इसको दोस्तों हमें देखना है। तो दोस्तों सबसे पहली बात, हम आदर्श गैस के अणु, गैस में जो गुण हैं, आदर्श गैस के जो गुण हैं उनको ध्यान में लाएँगे और जो वास्तविक गैसें हैं जैसे CO2, NO2 इस प्रकार की गैसें, इनके जो अणुओं के मध्य जो भी इनके अणुओं में जो व्यवहार होता है उसको ध्यान में लाएँगे। फिर उसके आधार पे हम यहाँ पे प्रश्न को हल कर लेंगे, ठीक है। तो जो आदर्श गैस होती है उसके अणुओं के मध्य दोस्तों किसी भी प्रकार का आकर्षण बल या प्रतिकर्षण बल नहीं लगता है। तो आदर्श गैस में क्या होता है, आदर्श गैस में, तो इसका मुख्य कारण क्या है दोस्तों, आदर्श गैस में अणुओं के मध्य कोई भी बल नहीं लगता, जबकि जो वास्तविक गैस है दोस्तों उनके अणुओं के मध्य आकर्षण बल लगते हैं। इसी कारण जो आदर्श वास्तविक गैसें हैं वो आदर्श गैस के व्यवहार से विचलन प्रदर्शित करती हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जो आदर्श गैस के अणु हैं वो कोई भी स्थान नहीं घेरते, अर्थात उनके द्वारा घेरा गया स्थान नगण्य होता है, जबकि वास्तविक गैस के जो अणु हैं वे क्या करते हैं दोस्तों, एक एक ऐस मतलब स्थान घेरते हैं जिसका कि कोई ना कोई निश्चित मान हम ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वास्तविक गैस के अणुओं द्वारा घेरा गया जो जो भी स्थान है या आयतन है वह शून्य होता है, परंतु आदर्श गैस के अणुओं द्वारा घेरा गया आयतन सदैव शून्य होता है। तो अब जो विकल्प है इनको देख लेते हैं। पहले विकल्प में क्या रहा दोस्तों, नगण्य आयतन घेरते हैं, ऐसा नहीं है दोस्तों। वास्तविक जो गैसें होती हैं वे उन सभी के अणु एक निश्चित आयतन घेरते हैं, तो ये विकल्प क्या हो गया, गलत हो गया। दूसरा विकल्प देखते हैं, इसमें क्या रहा है, गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल होता है, ठीक है। तो अणुओं के मध्य आकर्षण बल होने की वजह से दोस्तों ये आदर्श गैस से व्यवहार, आदर्श गैस के व्यवहार से विचलन प्रदर्शित करते हैं। इसी वजह से ये जो विकल्प है दूसरा, ये बिल्कुल सही विकल्प है। तीसरे विकल्प को देख लेते हैं, इसमें कह रहा है बहुपरमाणविक होते हैं, यह दोस्तों गलत विकल्प है, ठीक है। चौथे विकल्प को देखते हैं, परस्पर आकर्षित नहीं होते हैं, ये भी ये भी दोस्तों गलत विकल्प है, ठीक है। वास्तविक गैसों के अणु परस्पर एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, इसी कारण ये जो गैसें हैं आदर्श गैस के व्यवहार से विचलन प्रदर्शित करती हैं। तो आशा करता हूँ आपको दोस्तों समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।